और क्या हाल है मेरे दोस्तों, मैं आप सभी दोस्तों का shweta paak kala में स्वागत के साथ साथ अभिनंदन करती हूँ तथा अपने नए दोस्तों कैसे भूल सकती हूँ। हेलो, आप लोग कैसे हो? आज shweta paak kala में बना jaljeera. गर्मी के सीजन में हर जगह आपको jaljeera मार्केट में आसानी से मिल जाता है, पर आप इसको घर में बहुत ही आसानी तरीके से बना के तैयार कर सकते हैं। ये कच्चे आम और थोड़े से पुदीने के पत्ते के द्वारा बनने वाली रेसिपी है, बहुत ही जल्दी बन के तैयार हो जाती है। एक बार आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। चलो दोस्तों, हम आप इसको मिलकर बनाना शुरू करते हैं jaljeera. Jaljeera को बनाने के लिए आधा KG हमने कच्चे वाले आम लिए, इसी के द्वारा jaljeera को बना के तैयार करेंगे। मार्केट से लाने के बाद सबसे पहले आम को हमने अच्छी तरह से दो से तीन पानी से धुल के साफ़ कर लेना है। मार्केट में इस समय कच्चा आम आपको बहुत अधिक मात्रा में मिल जाएगा। इसी के द्वारा jaljeera को बना के तैयार करते हैं। सबसे पहले आम को हमने धुल के साफ़ कर लिया और साफ़ करने के बाद इसको एक पैन के अंदर डाल देते हैं। आम बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करता है। गर्मी के सीजन में इसको आप अपने खाने में ज़रूर शामिल करिए। इस तरह आम को अपने पैन के अंदर रख ले। इतना पानी डालना है कि आम थोड़ा सा डूबा रहे। अब आम को सेट करने के बाद हमने इसको गैस पर रख देना है। एक प्लेट की सहायता से इसको ढक देते हैं। जब तक आम पक के तैयार होता है तब तक हमने पुदीने को साफ़ कर लेना है। एक बंच हमने pudina लिया है और इस बंच को अच्छी तरह से तीन से चार पानी से धुल के साफ़ कर लेंगे। साफ़ करने के बाद इसमें से पत्तियों को निकाल लेंगे, क्योंकि पुदीने का डंठल यूज़ नहीं होता है, सिर्फ इसकी पत्तियां यूज़ होती हैं। इस तरह से देखिए इसके अंदर उबाल आ गया है। उबाल आने के बाद अब गैस की फ्लेम को लो कर देते हैं और करीब पाँच से सात मिनट तक इसको हमने पका के तैयार करना है। पकते हुए पाँच मिनट हो गया है। आपको एक नाइफ की सहायता से चेक करके दिखा देते हैं। गैस की फ्लेम को हमने बंद कर देना है और बंद करने के बाद इसको एक प्लेट की सहायता से ढक के लगभग पाँच मिनट के लिए रख देते हैं। इधर हमने पुदीने को भी अच्छी तरह से चुन के साफ़ कर लिया और साफ़ करने के बाद इसको दोबारा से एक पानी से धुल के साफ़ कर लिया। उसके साथ ही साथ थोड़ी सी हमने धनिया पत्ती ली है, इसको भी पहले ही हमने धुल के साफ़ कर लिया। अगर आपके पास है तो ज़रूर डालिएगा। आम को रखे हुए भी लगभग पाँच मिनट हो गया। अब इसमें से सारे आम के पीस को निकाल के एक प्लेट के अंदर रख लेते हैं और रखने के बाद इसको पाँच मिनट तक और ठंडा कर लेते हैं, क्योंकि गर्मी के सीज़न है, आम को ठंडा होने में थोड़ा टाइम लगता है। जब आम थोड़ा सा ठंडा हो जाए तो इसके बाद इस आम को आप छील सकते हैं। गर्म में मत छुइएगा, नहीं तो हाथ जल जाएगा। और इस तरह देखिए सारे आम के छिकले को हमने अलग कर लिया और गुठली वाले हिस्से को अलग कर लेते हैं। हमने एक स्पून ले लिया। स्पून सहायता से पहले जो छिकले पे लगा हुआ पल्प है उसको निकाल लेते हैं और इस तरह हमने एक एक करके सारे आम को तैयार कर लेना है और निकालने के बाद जो गुठली वाला हिस्सा है उसके अंदर से भी पल्प को निकाल लेते हैं। इसी प्रोसेस के द्वारा बाकी आम को भी हमने छील के उसके पल्प को निकाल के तैयार कर लेते हैं। इस तरह देखिए पूरे पल्प को हमने निकाल के रख लिया। दो टेबलस्पून हमने जीरा लिया था, उसको पहले तवे पे डाल के ड्राई रोस्ट कर लिया। इस jaljeera को बनाने के लिए हमने तुरंत ही जीरे को ड्राई रोस्ट करके तैयार किया है। एक बार आप इस तरह से jaljeera ज़रूर ट्राई करिएगा। एक हमने मिक्सी का जार ले लिया, दो पीस इसके अंदर हमने हरी मिर्च डाल दी। तीखा आप अपने स्वाद के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकती हैं। जो हमने पुदीने को साफ़ करके रखा, पूरे पुदीने के पत्ते को इसके अंदर डाल देती हैं। साथ ही साथ जो धनिया के पत्ते हमने लिए इसको भी इसके अंदर डाल देती हैं।
इसका कोई रेशियो नहीं, आप अपने टेस्ट के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसके अंदर हमने आधा टेबल स्पून काला नमक डाल दिया और जो दो टेबल स्पून हमने जीरा को ड्राई रोस्ट करके रखा है, इसको भी इसके अंदर डाल देते हैं। साथ ही साथ आधा टेबल स्पून इसके अंदर हमने सेंधा नमक या फिर सादा नमक आप डाल सकते हैं। डालने पर ढक्कन लगा के बिना पानी डाले इसको हमने पीस के तैयार करना है, क्योंकि गर्मी के सीज़न में पुदीना में बहुत पानी होता है, धनिया में बहुत पानी होता है। इस तरह की हमने पेस्ट बना के तैयार करना है। अब जो हमने आम का पल्प निकाल के रखा है, पूरे पल्प को इसके अंदर डाल देते हैं। ढक्कन लगा के इसको हमने पीस के तैयार कर लेना है। इसको पीसते समय भी हमने पानी का उपयोग नहीं किया। इस तरह देखिए इसका पेस्ट बन के तैयार हो गया है। आपको दिखा देते इस तरह देखिए बढ़िया पेस्ट बन के तैयार हो गया। अब हमने आधा KG आम का पेस्ट बना के तैयार किया है। पूरे का हमने उपयोग नहीं करना है, सिर्फ इसमें से आधे का हम jaljeera बना के तैयार करेंगे। आधे पेस्ट को एक बोल के अंदर हमने निकाल के रख लेना है। जब आपको jaljeera बनाना हो उस समय आप इसका उपयोग कर सकते हैं। सिर्फ एक से दो दिन के लिए इसको आप स्टोर करके रख सकते हैं, या फिर आपको jaljeera बना के तैयार करना हो तो भी आप इस तरह पेस्ट बना के पहले से रख लीजिए और जब आपको jaljeera बनाना हो इसके अंदर पानी और नींबू को मिलाइए, फटाफट ये बन के तैयार हो जाता है। इसको रख देते हैं साइड में और बाकी बचे हुए जो जार के अंदर पेस्ट है उसको एक बोल के अंदर हमने छन्नी रख के छान लिया। थोड़े थोड़े से पानी को जार के अंदर डालते जाते इसको छान लेते हैं, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है जो आम होता है वो रेशेदार होता है। आप jaljeera को छान लेंगे तो इसके रेशे छन्नी के अंदर रह जाएंगे और जो जीरे और पुदीने की थोड़ी बहुत डंठल है वो भी इसके अंदर रह जाएगी। और इस तरह पूरे को थोड़ा-थोड़ा पानी को डालते जाते छान के हमने इकट्ठा कर लेना है। हमने इसके अंदर लगभग एक से सवा लीटर पानी का उपयोग किया है। इसके द्वारा पाँच से छः गिलास बन के तैयार हो जाती है। अब स्वाद को थोड़ा सा बढ़ाने के लिए हमने एक नींबू लिया है। एक नींबू के रस को पूरा इसके अंदर डाल देते हैं। डालने के बाद अच्छी तरह से मिला लेते हैं। इस तरह देखिए बहुत ही थोड़ी सामग्री के द्वारा ये jaljeera बन के तैयार हो गया। हर दिन बहुत ज़्यादा गर्मी से बचने के लिए कुछ ना कुछ हम अपने डेली रूटीन में शामिल करते हैं, तो उसी तरह एक गिलास jaljeera अगर आप अपने डेली रूटीन में शामिल करेंगे तो गर्मी से आप अपने आप को पूरी तरह से सुरक्षित रखेंगे। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी, वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा इस तरह आपने jaljeera बहुत ही थोड़ी सामग्री की तरह बना के तैयार किया तो आपको कैसा लगा। स्वाद के साथ साथ सेहत का पूरा ध्यान रखिए, हेल्दी बनाइए, हेल्दी खाइए। अगर आपको खट्टा मीठा jaljeera पसंद हो तो इसके अंदर एक टेबलस्पून चीनी को मिला लीजिए या फिर एक टेबलस्पून गुड़ को मिला लीजिए। दो ग्लास में हमने सिर्फ चीनी के पाउडर को डाला है और डाल के इसको अच्छी तरह से मिला लिया। बाकी चार गिलास हमने खट्टा बना के तैयार किया। आपने इतना कीमती समय निकाल के हमारे वीडियो देखा, इसके लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया।